हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। दोस्तों आज का टॉपिक है सार्वत्रिक गेट। तो दोस्तों इसको समझने के लिए आपसे बनना चाहिए आर गेट क्या है, NOT गेट क्या है, AND गेट क्या है। और दोस्तों मैंने नैंड और नार भी बता चुका है, तो दो वीडियो तीन वीडियो आपको मिल जाएंगे, उनको जरूर देख लेना मेरे भाई प्लीज, क्योंकि वो यदि आपसे बनेंगे तभी ये आज का वीडियो समझ में आएगा। दोस्तों जो NOR गेट से NOT गेट प्राप्त करेंगे, आर गेट प्राप्त करेंगे और AND गेट प्राप्त करेंगे। और दोस्तों जो भी आपके टोटल अब तीन दूनी छह गेट और बचे हुए हैं, तो आपको तभी समझ में आएगा जब आपको पुराना गेट, ठीक है, बनेगा। तो इसलिए आप लोग जरूर देखना और प्लीज दोस्तों इसको भी अंत तक देखना, हो सकता है आपको इस वीडियो में भी समझ में आ जाए, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले तो समझना है सार्वत्रिक गेट है क्या। तो दोस्तों NOR गेट और नैंड गेट को सार्वत्रिक गेट कहते हैं। किसको दोस्तों? NOR गेट। अब दोस्तों यदि मैं कहूं NOR गेट किससे किससे मिलकर, तो एन फॉर नॉट और आर से मिलकर बना होता है NOR गेट। नैंड गेट किससे किससे मिलकर बना होता है दोस्तों? तो एन फॉर नॉट और एंड, मतलब नॉट और AND गेट से मिलकर बना हुआ है होता है दोस्तों कौन सा? नैंड गेट। इनको ही दोस्तों अपन सार्वत्रिक गेट कहते हैं, क्योंकि केवल एक ही प्रकार के कई गेटों को इस प्रकार संयोजित किया जा सकता है कि संयोजन अन्य गेट के तुल्य कार्य करे। मतलब दोस्तों हम गेटों के संयोजन से NOR गेट और नैंड गेट प्राप्त करते हैं, जिन्हें कहते हैं सार्वत्रिक गेट। यदि पूछा जाए सार्वत्रिक गेट क्या है, तो NOR गेट और नैंड गेट का, नैंड गेट को दोस्तों हम सार्वत्रिक गेट कहते हैं, क्योंकि इसमें कई गेटों का संयोजन करके बनाया जाता है, ठीक है। तो दोस्तों हम NOR गेट और नैंड गेट से ही प्राप्त करेंगे। तो आज का पहला छोटा सा टॉपिक दोस्तों, पहला गेट है NOR गेट से NOT गेट प्राप्त करना, NOR गेट से NOT गेट प्राप्त करना। तो अब दोस्तों आप लोगों को नार भी पता होना चाहिए और नॉट भी पता होना चाहिए। तो मैं आप लोगों को थोड़ा सा समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि दोस्तों यदि इस प्रकार से आपके पास गेट है तो ये दोस्तों कहलाता है नॉट। इसमें दोस्तों एक निवेशी होता है और एक निर्गत होता है। यदि मैं बात करूं दोस्तों नार की, तो नार में दोस्तों दो चीज होता है, एक तो नॉट और एक तो आर। मतलब दोस्तों ये आपके पास आर है, ठीक है, और इसमें दोस्तों आपका जुड़ा हुआ है नॉट। तो दोस्तों ये कहलाता है आपका, क्या कहलाता है? नॉर कहलाता है। अब दोस्तों इसको शॉर्ट रूप में यदि बात करूं तो इस प्रकार भी बनाया जाता है मेरे भाइयों। इसको ऐसा कर दें तो दोस्तों ये आपका है, यहाँ पे जुड़ा हुआ है, ये दोस्तों आर कहलाता है और ये जो सिंबल है दोस्तों, सिंबल जिसको बोलते हैं, ये कहलाता है दोस्तों क्या, नाट कहलाता है। तो ये नाट और आर जब जुड़ता है दोस्तों तो बन जाता है नार। क्लियर। इससे दोस्तों हमको इस रूप में बनाना है। तो यदि दोस्तों अभी देखिए यहाँ पर दो निवेशी है और एक निर्गत है, तो अभी ये कहलाता है नार कहलाता है। क्या कहलाता है? नार। इसको नाट बनाने के लिए दोस्तों यदि मैं इसको जोड़ दूं तो एक निवेशी एक निर्गत बन गया, तब ये कहला जाएगा नाट। मतलब दोस्तों नार गेट से हम दो निवेशी सिग्नलों को जोड़कर है ना NOT गेट प्राप्त कर सकते हैं। क्लियर चीजें समझ गए होंगे आप लोग। ये दोस्तों आपका क्या था? नार। नार से बनाना है नाट। नाट में एक निवेशी और एक निर्गत होता है, इसलिए दोस्तों इसको हमने जोड़ दिया तो यहां से एक निवेशी हुआ और एक निर्गत हुआ। चीजें क्लियर दोस्तों समझ गए होंगे आप। अब समझिए मैंने यहां पर क्या लिखा है। यदि नार गेट के दो निवेशी सिग्नल को जोड़ दिया जाए तो परिणामी निर्गत सिग्नल दोस्तों NOT गेट का निर्गत सिग्नल होता है। क्या दोस्तों? यदि नार गेट के दो निवेशी सिग्नल, अब दोस्तों मैं यहां पे आपको नार गेट बना देता हूं, तब आपको समझ में आएगा। तो नार गेट कैसे बनता है मेरे भाइयों? नार गेट में होता है आर, तो आर आपके पास इस प्रकार से है, ठीक है। ये दोस्तों बना दिया आर, नार में आर और नाट, और इसको यहां पर मैंने सिंबल बना दिया। मैंने कहा ना ये जो दोस्तों आपका नाट का ही प्रतीक, <coughs> सॉरी दोस्तों, तो ये आपका नाट का ही प्रतीक है। तो ये आपको मिल गया दोस्तों नार, है ना, और नार से हमको बनाना है नाट। तो ये आपका है दो सिग्नल अभी निवेशी हैं। अब दोस्तों इसको यदि हम जोड़ दें तो ये केवल एक निवेशी कहलाया, मतलब ए भी और बी भी दोनों दोस्तों जुड़ चुके हैं, मतलब जितना ए उतना ही बी हो गया। तब दोस्तों आपका ये निर्गत सिग्नल बाई प्राप्त होता है। चीजें समझ गए मेरे भाइयों कि नार से नाट कैसे बनाते हैं। तो दोस्तों नार में होता है आर और नाट। अब नाट का होता ही है दोस्तों एक निवेशी होना चाहिए और एक निर्गत, तो हम यदि इन दोनों को जोड़ दें तो यहां से एक निवेशी और एक निर्गत, तो चीजें क्लियर। तो हमारा बन गया नार से नाट। क्लियर दोस्तों, समझ में आ गया होगा आप लोगों को। अब आप लोगों को हम इसका सत्यता सारणी बना रहे हैं, तो आप समझिएगा दोस्तों सत्यता सारणी। देखिए बहुत इजी है, बस आप लोगों को थोड़ा समझना है। मैं यहां पे दोस्तों ले लेता हूं ए और बी दोनों बराबर है, तो ए लिया मैंने, बी ले लिया। अब दोस्तों एक आपके पास ये आर है और आर का पहचान होता है दोस्तों दोनों का जोड़, तो ए प्लस बी दोनों का जोड़ होगा। इसके बाद दोस्तों यहां पे जो आपका है नाट है, यहाँ पे क्या है नाट है, चीजें समझें। और नाट का काम ही होता है दोस्तों उल्टा कर देना। ये आपके पास आर था और ये नाट है, ये नाट है मेरे भाई। तो यदि मैं बाई बराबर कहूं दोस्तों तो ये बाई डैश का बार होगा, मतलब ए प्लस बी का उल्टा हो जाएगा।
चीजें क्लियर, इतना मैं बना लिया। इसको दोस्तों आप लोग बेहतरीन स्केल की सहायता से आप व्यवस्थित चार्ट बना लें, सारणी बना लें। चार खंड हो सकता है या नहीं होगा दोस्तों, जितना भी होगा सिंपल है, ठीक है। अब दोस्तों यदि मैं कह दूं कि ए में जीरो करता हूं, ए में जीरो करता हूं तो ए और बी दोनों बराबर है तो दोनों जीरो होगा, क्लियर है। तब दोस्तों अब यहां पर देखिए लॉजिक और विद्युत परिपथ बहुत लंबा होगा। अब मैं लॉजिक से बताता हूं कि इसकी सारणी कैसे भरनी है। जीरो प्लस जीरो, ठीक है, मतलब दोस्तों जब दोनों बिल्कुल खुला हो तो धारा प्रवाहित होगा क्या? नहीं होगा ना, तो बाई डैश का मान भी दोस्तों कितना आ जाएगा, जीरो। मतलब परिपथ पूर्णतः कोई भी बटन चालू ना हो तो दोस्तों धारा प्रवाहित नहीं होगा, याद रखिएगा। और इसका अपोजिट कर देता है क्योंकि यहाँ पे नाट जुड़ा हुआ है, तो यहाँ हो जाएगा एक। अब दोस्तों यदि एक होगा मतलब ये भी और ये भी दोनों समान होंगे, होंगे तो समान ही होंगे क्योंकि दोनों जुड़ चुके हैं, दोनों होंगे तो समान होंगे दोनों क्योंकि जुड़ चुके हैं। तब दोस्तों डेफिनेट रूप से यहां पर धारा बहेगा क्योंकि दोनों बटन चालू हैं और ये नाट क्या करता है, उल्टा कर देता है। इस प्रकार दोस्तों NOR गेट से अपना NOT गेट प्राप्त हो चुका है, ठीक है। अब दोस्तों अपना चर्चा करते हैं अगला गेट। तो अपना अगला गेट है दोस्तों NOR गेट से AND गेट, ठीक है। ये रहा अपना अगला गेट NOR गेट से AND गेट। टोटल तीन चर्चा करना है दोस्तों आज, और एक अपना है NOR गेट से OR गेट, ठीक है। तो अपन पहले चर्चा कर लेते हैं OR गेट बनाकर, ठीक है। तो पहले OR गेट ही समझना है दोस्तों। तो OR गेट पहले हम आपको समझा देते हैं, तभी आपको समझ में आएगा कि नार से आर कैसे बनेगा मेरे भाई। तो देखो नार तो आपको पता होगा, नार क्या है भाई, नार चीजें समझे आप। मैं यहां पर समझाना चाहता हूं नार, नार में जुड़ा हुआ है एक आर और एक नाट, तो ये दोस्तों कहलाया नार, है ना। अब इसी को हम बनाना चाहते हैं क्या, आर, इसी को हम बनाना चाहते हैं आर। तो अभी तो ये नार है यार, और आर में क्या होता है मेरे भाई, आर में भी वही चीज होता है कि दो निवेशी होता है और एक निर्गत होता है, है ना। ये भी आर है, लेकिन अभी तो ये नार है। तो क्या करें, इसी से हम बनाना चाहते हैं। तो अभी यही तो डायरेक्ट आर नहीं कहलाएगा, डायरेक्ट आर तो नहीं कहलाएगा ना। डायरेक्ट आर, डायरेक्ट आर इसलिए नहीं कहलाएगा दोस्तों क्योंकि नार से बना रहे हैं हम, तो नार ही आर कैसे कहला सकता है। तो फिर काम क्या करते हैं कि दो नार ले लेते हैं। क्या लेते हैं, दो नार। देखिए अब इसको डायरेक्ट बनाता हूं ताकि आप लोगों को अलग से ना बनाना पड़े। दो नार लेते हैं, जैसे आपके पास ये दो निवेशी सिग्नल का, ये दोस्तों आपका क्या है, नार है। क्लियर है, नार है कि नहीं है। और पुनः एक नार और बना दिया मैंने, ये दो नार हो गए, दो नार हो गए दोस्तों। अब नार से ही आर बनाना है तो आर में क्या होना चाहिए, दो निवेशी होना चाहिए। तो ए मैंने ले लिया और बी ले लिया, दो निवेशी हैं, क्लियर है। एक निर्गत होना चाहिए, तो ऐसा करके इसको यहाँ से जोड़ दिया। तो निष्कर्ष क्या निकला, दो निवेशी और एक निर्गत। अब ये हमारा नार और नार का संयोजन हुआ तो बन गया आर। तो देखिए दोस्तों, यदि NOR गेट के निर्गत सिग्नल को एक ही निवेशी सिग्नल के रूप में दूसरे NOR गेट से संयोजित कर दिया जाए तो परिणामी निर्गत सिग्नल OR गेट का निर्गत सिग्नल के बराबर होता है या तुल्य होता है। यदि NOR गेट के निर्गत सिग्नल को एक ही निवेशी, देखिए यदि NOR गेट के निर्गत सिग्नल को, निर्गत सिग्नल को है ना, यदि NOR गेट के निर्गत सिग्नल को एक ही निवेशी सिग्नल के रूप में, एक निवेशी सिग्नल के रूप में दूसरे NOR गेट में, ये दूसरे NOR गेट में क्या कर दिया जाए, संयोजित कर दिया जाए, तो परिणामी निर्गत सिग्नल OR गेट के निर्गत सिग्नल के तुल्य होता है। मतलब दोस्तों हमने दो नार लिया और एक नार में से दूसरे नार को कनेक्ट कर दिया, तो ये नार जो था तो एक निर्गत था, तो यहाँ से जुड़ेगा तो दोनों को योग कर देंगे। मतलब दोस्तों यहाँ पे हमारा ए और बी, तो यहाँ से ए कहलाता है आर, ए कहलाता है क्या दोस्तों, आर, क्या कहलाता है, आर। तो यहाँ पर जो होगा तो ए प्लस बी होगा, आर में ए प्लस बी होता है, ठीक है ना, आर में ए प्लस बी, लेकिन ये जुड़ा है नाट, तो ए उल्टा कर देता है ए प्लस बी का बार। क्लियर दोस्तों, ए प्लस बी का क्या कर दिया बार। ये यहाँ पर आया आपका ये सिग्नल के रूप में दोस्तों ए प्लस बी है, है ना, चीजें समझें। तो ये ए प्लस बी, अब इसका दोस्तों यहाँ पर आर का काम करेगा, आर जो है सीधा करता है, लेकिन दोस्तों जो ये पुनः नाट लगा हुआ है आर में तो बदलता नहीं है, उल्टा नहीं करता है, ये एक निवेशी के रूप में कार्य कर रहा है। लेकिन दोस्तों पुनः जो यहाँ पे क्या लगा हुआ है, पुनः जो नाट लगा हुआ है, इसका सिंबल का पहचान ही होता है नाट, और नाट का काम होता है उल्टा कर देना। तो यहाँ ए प्लस बी का डबल बार मतलब पुनः ए प्लस बी मिल चुका अपना। तो कुल मिलाकर यहाँ जो बाई प्राप्त होता है वो ए प्लस बी के ही बराबर हो जाता है। अब दोस्तों अपन चर्चा करने वाले हैं सत्यता सारणी। देखना मेरे भाइयों बहुत इजी है यार, कोशिश करूँगा कि आपको रटना ना पड़े, आपको इसी लॉजिक से पूरा लगा लें। तो पहले मैं बात करूँ ए की, तो ए तो लेना पड़ेगा, ठीक है, ए लेना पड़ेगा दोस्तों, और बी लेना पड़ेगा। इसके बाद जो आर है वो बनता है ए प्लस बी। इसके बाद ये नाट का काम होता है अपोजिट करना, मतलब ए प्लस बी का बार। इसके बाद दोस्तों पुनः यहाँ पे नाट होता है तो ए प्लस बी का डबल बार दोस्तों, मतलब ए प्लस बी के बराबर होता है। अब इसको आप चार्ट बना लो, आप लोग स्केल की सहायता से दोस्तों बढ़िया बनाएं, अपन तो सिर्फ समझाने की कोशिश कर रहे हैं, तो डायरेक्ट देखिए बिना स्केल से अपन बना रहे हैं, लेकिन आप लोग बेहतरीन ढंग से बनाना मेरे भाइयों, ठीक है, अपना नोट्स अच्छे से तैयार करना। तो चलिए दोस्तों इस पे अपन अब भरते हैं, ठीक है। तो देखिए यहां पे समझना है कि यदि ए और बी दोनों खुले हैं तो दोस्तों जब दोनों बटन चालू मतलब बंद है तो परिपथ में A plus B zero plus zero बिल्कुल धारा नहीं बहेगा, बिल्कुल नहीं बहेगा, बिल्कुल नहीं बहेगा, ठीक है। लेकिन दोस्तों ये बार का मतलब होता है उल्टा कर देना और फिर एक का उल्टा जीरो हो गया। बहुत आसान है, सारणी बनाना तो बहुत आसान है, मैं कहना चाहूंगा आप लोगों को। यदि एक को जीरो कर दूं और ए में बहेगा, एक को जीरो कर दूं और ए में बहेगा तो डेफिनेट रूप से बहेगा, और ये बार का मतलब उल्टा और पुनः इसका उल्टा तो पुनः एक। कितना इजी है ना, बना सकते हो ना। देखो कोई बात नहीं, ए को आप चालू करो, बी को बंद कर दो और दो में से एक कोई भी, दो में से आप देख लो ना, जीरो धन एक एक होगा ना, चीजें समझना, मतलब धारा बहेगा, संकेत बता रहा है। इसका काम करना उल्टा और पुनः इसका काम है उल्टा कर देना। लास्ट में दोस्तों दोनों यदि चालू है बटन तो आप बताओ धारा बहेगा ना, बिल्कुल बहेगा मेरे भाई, तभी जीरो और पुनः नाट का काम है उल्टा कर देना। तो ये आ गया आपका सततता सारणी। दोस्तों सततता सारणी तो ये मेन पूछा जाता है यार, सततता सारणी तो आपसे पूछा जाएगा और वही आप लोग इससे नहीं बनेगा, समझ रहे हैं ना। तो ये चीजें क्लियर हो गया दोस्तों। अब अपन चर्चा करने वाले हैं क्या, नार गेट से AND गेट, अंतिम गेट आज का दोस्तों, क्योंकि अपन इसके बाद अगले वीडियो में फिर नैंड गेट से सारे गेट हम निष्कर्ष निकाल देंगे। तो आज का अपना टॉपिक है फिर से लास्ट टॉपिक नार गेट से AND गेट। तो पहले लिखना क्या है दोस्तों देख लेते हैं। यदि आर गेट से प्राप्त दो NOT गेट, आर गेट से प्राप्त दो नॉट गेटों के निर्गत सिग्नलों को नार गेट के निवेशी सिग्नल के रूप में प्रयुक्त किया जाए। थोड़ा समझना दोस्तों, यहां पर नार गेट से AND गेट बना रहे हैं, तो आर गेट से प्राप्त दो NOT गेट, दो NOT गेट को दोस्तों निर्गत सिग्नल को नार गेट के निवेशी सिग्नल के रूप में प्रयुक्त किया जाए तो परिणामी निर्गत सिग्नल एंड सिग्नल के निर्गत सिग्नल के तुल्य होता है। अब दोस्तों आर गेट से प्राप्त NOT गेट, यहां पर दोस्तों अपना OR गेट है तो आर गेट से दो NOT गेट बनाना है, आर गेट से दो NOT गेट। पहले दोस्तों आर गेट से NOT गेट कैसे बनाते हैं तो देखना, देखना दोस्तों यहां से अपना आर गेट लेके चल रहे हैं। आर गेट पहले बनाओ, छोटा सा आर गेट बनाओ, आपका ये आर गेट है, ये दोस्तों कौन सा गेट है तो आर गेट है, ठीक है ना। एक निवेशी दो, दो निवेशी एक निर्गत। इसमें दोस्तों जब हम नाट जोड़ देते हैं, इसमें क्या जोड़ देते हैं, नाट, और इसको अपन ऐसा जोड़ दें, ठीक है, तो दोस्तों ये बन जाता है अपना, क्या बन जाता है दोस्तों, ये बन जाता है नाट, ठीक है ना। ये क्या बन जाता है, नाट। इसको अपन ने जोड़ दिया, ये ए था दोस्तों, तो इसका काम हो जाएगा ए बार। क्लियर, समझ गए बात को, मैंने क्या कहा। अब दोस्तों आपके पास पुनः एक आर है और इसको दोस्तों पुनः जोड़ दिया तो ये बन गया अपना, ऐसा जोड़ दिया, तो ये था बी, तो इसका काम हो गया दोस्तों बी बार, ठीक है ना। ये अपना आ गया दोस्तों आर गेट से दो NOT गेट, ये दोनों NOT गेट है, एक निवेशी एक निर्गत, एक निवेशी एक निर्गत, तो दोनों क्या है दोस्तों, NOT गेट है, दोनों NOT गेट है कि नहीं, बिल्कुल समझ में आना चाहिए यार। अब इसको हमने क्या किया कि दोस्तों ये हो गया अपने दो निवेशी और पुनः हमने आर गेट के साथ जोड़ दिया। यहां पे दोस्तों आपका क्या है, नाट जुड़ा हुआ है, और ये लास्ट में टोटल अपना सिग्नल प्राप्त हो गया, ठीक है ना। तो यहां पे था ए, ए बार हो गया, ठीक है, यहां बी था, बी बार हो गया। अब दोस्तों यहां पे तो आर है, ये यहां की बात कर रहा हूं, तो ये ए प्लस बी दो सिग्नल आ रहे हैं। इसके बाद दोस्तों यहां पे जो होगा इसका अपोजिट करेगा, क्या करेगा, अपोजिट करेगा, क्या करेगा, अपोजिट करेगा दोस्तों। तो ये हो जाएगा ए प्लस बी बार का पूरा बार हो जाएगा। चीजें समझ रहे हैं ना, मतलब A double bar plus B double bar. अब इसका सत्यता सारणी बना लो भाई, सत्यता सारणी, सत्यता सारणी बना लो, ठीक है। आपके पास ए है, आपके पास बी है, ठीक है। इसके बाद दोस्तों ए का बार है और बी का बार है, दोनों है ना। इसके बाद ये दोनों अलग अलग है, ठीक है। इसके बाद ए प्लस बी का योग है दोनों दोस्तों, ठीक है। इसके बाद लास्ट जो है दोस्तों A bar plus B bar का बार है। बार का मतलब सीधा अपोजिट कर देना मेरे भाई, सीधा अपोजिट कर देना। इसको अपन को सारणी बनानी है, आप लोग स्केल की सहायता से इसको सुस्पष्ट और व्यवस्थित बनाएं, ठीक है। और ऐसे ही बना लिए दोस्तों अपन, ठीक है। चलिए अब दोस्तों सबसे पहले आपको ये बताना है कि जब ये ए है मतलब ये भी बंद है और ये भी बंद है, तो बताओ ए का बार मतलब ए का बार, ए का बार मतलब जीरो का एक हो जाएगा, बी का बार मतलब जीरो का एक। अब जब दोनों एक एक हैं तो ए प्लस बी का भी एक होगा और इसका अपोजिट जीरो हो जाएगा। कोई बात नहीं, इसको जीरो किया, इसको एक कर दिया, तो जीरो का उल्टा एक और एक का उल्टा जीरो, और एक और जीरो है मतलब एक होगा और इसका अपोजिट जीरो हो जाएगा। इसके बाद इसको मैंने एक किया, इसको जीरो, तो एक का उल्टा जीरो, जीरो का उल्टा एक, और जीरो एक मतलब एक प्लस है ना, और ये उल्टा हो जाएगा। जब दोनों, जब दोनों जुड़े हो तो ये बार का मतलब उल्टा, और जब उल्टा तो जीरो और जीरो का उल्टा एक। ये आ गया आपका सत्यता सारणी, ठीक है। तो तीन गेट यार, कितना आसानी से मैं कोशिश किया समझाने को। प्लीज यदि समझ में आया हो तो, मेरा मेहनत यदि आपको पसंद आया तो प्लीज लाइक कर देना और दोस्तों के साथ शेयर करना। चलते हैं दोस्तों, मिलेंगे अगले वीडियो में, लेकिन नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन भी प्रेस कर लेना दोस्तों, ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।